आमतोर पर जेल में बंध हो जाने के बाद कैदियों के लिए जिन्दगी में कुछ बहतर करने और अपने हुनर को निखारने के रास्ते बंध हो जाते हैं। लेकिन इन बातों से इतर इस जेल में जो नजारा देखने को मिल रहा है वो अलग ही कहानी बया कर रहा है। जे हां, ये तस्वीरे हैं अलीगर्ड जेल की, जहां पर जेल में बंकैदी अपने हुनर का परचम पुरे तेश में लहरा रहे हैं। दरेसल यहां कास्ट कला के तहत कई बंदी मलकर धार्मिक सामान बना रहे हैं, जिनकी बाजार में खुब मांग हो रही है। आपको बता दें कि कुछ समय पहले ही जेल में बंदियों के हाथों से बनी शिवलिंग और गदा को जेल मंत्री ने प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी को भेग किया था। कुछ बंदी हमारे यहां निरुद हुए थे हैं, जिनने हलका फुलका सा कास्ट उद्योग के बारी में कुछ जानकारी थी, उनसे बात करते हुए, उनको नियमिस सारी सामगरी उपलब्द कराई गए और एक सूक्ष मस्तर पे कास्ट उद्योग का प्रारम किया गया है जि इस तरीके की सामगरीयों को निर्मित कराया जा रहा है, जिसको विबिन प्रदर्शनियों में भी लगाया गया और जिसको लोगों ने काफी ज़्यादा सराहा भी है, पूर्व में हमारे मानी कारागार मंत्री जी द्वारा प्रधान मानी प्रधान मंत्री जी को भी बंदि केदियों को जेल में ये काम करके आर्थिक सहायता मिल रही है जिसके लिए प्रशासन उनका पूरा सहयोग कर रही है यह इस टाइम तो सर मैं फ्लोवर पॉर्ट बना रहा हूं इससे पहले मैंने सिवलिंग संक बांसुरी और सिंगासन ओम यह आइटम बनाए हैं यह हमारे मानिनी महोदय नरिन महोदी जी के लिए गए हैं और राश्ट्रपती जी के लिए भी भेजे हैं कुछ हाँ सर लाब हो जाता है और महीने के लास्ट मैंगाय मिल जाता है कुछ नहीं सर अच्छा फील हो रहा है बिल्कुल सर फुल तरीके से हम तीन लोगों की टीम है ऐसे में कैदी जील में रहकर न सर्फ अपने हुनर को निखार रही हैं बलकि सकरात्मक्ता की ओर बढ़ते हुए अपनी जंदगी को नई दिशा दे रही है